दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। संघर्ष के मार्ग पर जो वीर चलता है वो ही इस संसार को बदलता है। जिसने अंधकार, मुसीबत और खुद से जंग जीती, सूर्य बनकर वही निकलता है। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 27 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स के वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें सभी मित्रों के साथ जो भी आपको फ्रेंड्स तैयारी करें ताकि उनकी हेल्प हो सके। और दोस्तों वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं प्रत्येक एग्जाम के लिए। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों हाल ही में प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका जी को भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो आप याद रखिएगा सामाजिक कार्यकर्ता नानाजी देशमुख और भाजपा के संस्थापकों में से एक और असम के संगीतकार, प्रसिद्ध संगीतकार भूपेन हजारिका जी को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। और राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जी को भी, प्रणब मुखर्जी जी को भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। ठीक है, और आपको बता दोस्तों कि यहाँ पे बात हो रही भारत रत्न पुरस्कार की, तो इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो मैं आपको बता दूं कि कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा तथा खेल में उत्कृष्ट योगदान के लिए, जन सेवा के लिए यह देश का सर्वोच्च सम्मान है। इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों इस पुरस्कार की? इसकी स्थापना हुई थी 1954 में हुई थी, याद रखिएगा, पूछा आता है। ठीक है, तत्कालीन राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद द्वारा की गई थी 1954 में। दोस्तों आपको बता दें कि यह अलंकरण कांस्य प्रतिमा, कांस्य निर्मित पीपल के पत्ते का आकार का होता है और इस अलंकरण के मुख्य भाग पर प्लेटिनम से बने सूर्य की आकृति अंकित होती है, जिसके नीचे भारत रत्न शब्द खुदे होते हैं। और आपको बता दें कि इसके पिछले भाग पर राष्ट्रीय चिन्ह और इसके नीचे सत्यमेव जयते लिखा होता है। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको और कुछ और फैक्ट बता देता हूँ भारत रत्न से रिलेटेड। आपको बता दें कि जनता पार्टी द्वारा इस पुरस्कार को 1977 में बंद कर दिया गया था, किंतु ये 1980 में इसके कांग्रेस सरकार द्वारा इसको फिर से स्टार्ट कर दिया गया था, फिर से शुरू कर दिया गया था। और 1980 में जब दोस्तों ये दोबारा स्टार्ट हुआ था, उस सब, सबसे पहले उस टाइम पे मिला था ये मदर टेरेसा जी को। ठीक है, मदर टेरेसा जी को मिला था। और दोस्तों मरणोपरांत सर्वप्रथम लाल बहादुर शास्त्री जी को भारत रत्न सम्मानित किया गया था।
और पहली बार भारत रत्न पुरस्कार किसको मिला था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को मिला था पहली बार भारत रत्न पुरस्कार, ठीक है, 1954 में। तो आप याद रखिएगा, ठीक है। और अभी जो लेटेस्ट याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रणब मुखर्जी जी को, नानाजी देशमुख को और भूपेन हजारिका जी को मिला है भारत रत्न पुरस्कार, ठीक है। ये आगामी एग्जाम से ये क्वेश्चन जरूर पूछने को मिलेगा, देखने को मिलेगा आपको, तो आप इसको जरूर याद रखिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किसे नौसेना पदक से सम्मानित किया गया है? दोस्तों नौसेना पदक से ये सम्मानित किया गया है टॉमी अभिलाष को, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गई, टॉमी अभिलाष, इनका पूरा टॉमी अभिलाष, ठीक है, टॉमी अभिलाष। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दोस्तों 25 जनवरी को कमांडर टॉमी अभिलाष को नौसेना पदक से सम्मानित किया है, तो आप याद रखिएगा। और टॉमी अभिलाष 2018 में गोल्डन ग्लोब नेविगेशन दौड़ में भाग लिया था। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि टॉमी अभिलाष हिंद महासागर में भयंकर तूफान के दौरान उनके जहाज I N S V Thuria की मस्तूत टूटने के बाद पश्चिमी सागर से तट से 32 किलोमीटर दूर पर फंस गए थे, ठीक है। तो सम्मानित किया गया नौसेना पदक से टॉमी अभिलाष जी को, ठीक है। देखिए दोस्तों जो अभी 26 जनवरी हुआ है गणतंत्र दिवस समारोह, उसमें मुख्य अतिथि कौन थे, ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं। दक्षिण अफ्रीका के जो राष्ट्रपति थे दोस्तों सिरिल रामाफोसा थे, ठीक है, सिरिल रामाफोसा थे इस बार के चीफ गेस्ट गणतंत्र दिवस समारोह में, ठीक है। तो आप याद रखिएगा ये भी फैक्ट। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, किस देश ने ट्विटर पर एक सर्वेक्षण के बाद गन्ने रस को देश का राष्ट्रीय पेय घोषित किया है? तो ये किया है पाकिस्तान, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है। 25 जनवरी को पाकिस्तान गवर्नमेंट ने ट्विटर पर एक सर्वेक्षण किया, इसके बाद गन्ने के रस को देश का राष्ट्रीय पेय घोषित किया है। और सरकार ने ट्विटर पर सर्वेक्षण किया जिसमें लोगों को पाकिस्तान का राष्ट्रीय पेय का फैसला करने के लिए कहा गया था। और सर्वेक्षण में संतरे का रस सहित गन्ने का रस और गाजर का रस भी विकल्प रूप में इसमें दिया गया था, ठीक है। तो पाकिस्तान गन्ने का रस राष्ट्रीय पेय घोषित कर दिया है। पूर्व संपादक धीरेन्द्र नाथ चक्रवर्ती को किस राज्य ने गणतंत्र दिवस पत्रकारिता पुरस्कार 2019 सम्मानित किया है? तो ये याद रखिएगा असम गवर्नमेंट ने, ठीक है, ऑप्शन है। देखिए दोस्तों असम सरकार ने 26 जनवरी को अनुभवी पत्रकार और पूर्व संपादक धीरेन्द्र नाथ चक्रवर्ती को गणतंत्र दिवस पत्रकारिता पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया। और दोस्तों उन्हें राज्य में पत्रकारिता में उनके जीवन योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। आपको बता दें कि दैनिक असम, दैनिक जन्मभूमि और आजीर बटोरी ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर के पूर्व संपादक हैं, ठीक है। तो पूर्व संपादक धीरेन्द्र चक्रवर्ती को किस राज्य ने गणतंत्र दिवस पत्रकारिता पुरस्कार 2019 सम्मानित किया? असम गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश के साथ भारत ने आपदा नियंत्रण खोज और बचाव अभ्यास आयोजित किया है? तो किया है दोस्तों जापान के साथ, ठीक है।
देखिए दोस्तों, भारत और जापान के तटरक्षकों ने 23 जनवरी 2019 को जापान में योकोहामा के तट पर अपना आपदा नियंत्रण, खोज और बचाव अभ्यास आयोजित किया है। और भारतीय भारतीय तटरक्षक जहाज़ इसमें आईसीजीएस सौनक अभ्यास में भाग लेने वाले इसमें मुख्य भारतीय जहाज़ हैं। आप याद रखिए। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि राजेंद्र सिंह आईसीजी के महानिदेशक हैं, ठीक है। तो किस देश के साथ भारत ने आपदा नियंत्रण और खोज बचाव अभ्यास आयोजित किया है? जापान के साथ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, लक्ष्मी विलास बैंक के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो लक्ष्मी विलास प्रबंध निदेशक के बन गए हैं दोस्तों, लक्ष्मी विलास बैंक के प्रबंध निदेशक बन गए हैं पार्थ सारथी मुखर्जी, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, ये प्राइवेट क्षेत्र का बैंक है, प्राइवेट सेक्टर का ऋणदाता लक्ष्मी विलास बैंक। पार्थ पार्थ सारथी मुखर्जी को दो और वर्षों के लिए इसके प्रबंध निदेशक रूप में नियुक्त किया है, ठीक है। तो याद रखिएगा, उनका विस्तारित कार्यकाल 25 जनवरी दो हज़ार उन्नीस शुरू होगा और आरबीआई ने उनकी पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दे दी है, ठीक है। बात हो रही है यहाँ पे दोस्तों लक्ष्मी विलास बैंक की, तो आपको बता दें प्राइवेट सेक्टर बैंक है, इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई तमिलनाडु में। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1926 में, 1926 में, ठीक है। तो आप याद रखिएगा इन फैक्ट लक्ष्मी विलास बैंक के नए प्रबंध निदेशक दो और वर्षों के लिए बना दिए गए पार्थ सारथी मुखर्जी को। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा, दक्षिण अफ्रीका के किस क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से अपनी तत्काल सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? तो ये किया है दोस्तों, याद रखिएगा, जोहान बोथा, ठीक है, ऑप्शन सी जोहान बोथा। देखिए साउथ अफ्रीका के क्रिकेटर हैं जोहान बोथा, इन्होंने 24 जनवरी को क्रिकेट के सभी प्रारूपों, सभी फॉर्मेट से अपनी तत्काल सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी है। और दोस्तों आपको बता दें कि उन्होंने 2005 से 12 तक पाँच टेस्ट मैच और अठहत्तर एक दिवसीय seventy eight one day match, one day international match और 40 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में साउथ अफ्रीका के लिए खेला है। उन्होंने 10 वनडे मैचों में दक्षिण अफ्रीका की कप्तानी की और 2009 में ऑस्ट्रेलिया को चार एक से हराने के बाद टीम को नंबर एक रैंकिंग पर भी ले गए, ठीक है। तो साउथ अफ्रीका के किस क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से अपनी सेवानिवृत्ति रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है? Johan Botha, option C. अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 25 जनवरी को विभिन्न विषयों के कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 112 है, ठीक है। ठीक है, तो 25 जनवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने विभिन्न विषयों के 112 लोगों को पद्म पुरस्कार श्रेणी के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इन पुरस्कारों को दोस्तों तीन श्रेणियों पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री से सम्मानित किया गया। इस सूची में चार पद्म विभूषण, चौदह पद्म भूषण और 94 पद्मश्री पुरस्कार शामिल है। कितने? चार जो है पद्म विभूषण और 14 पद्म भूषण और 94 पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं, ठीक है। ये पुरस्कार पाने वालों में से 20 महिलाएं भी हैं, तो आप याद रखिएगा ये, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है चौबीस जनवरी को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, आप लोग डेली वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का हमारा सवाल क्या, आज का क्वेश्चन है राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है, नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। और दोस्तों यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी करेन्ट अफेयर्स की छब्बीस जनवरी की, तो जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, तो आप जरूर देख लें डेली। और मॉर्निंग में आप करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, टाइम निकाल कर, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसका आंसर भी जरूर लिखें आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर जरूर करें इस वीडियो को, ठीक है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।